Hello guys, welcome back to my channel Papa ji techno. मैं राहुल दोस्तों आज आपके लिए Redmi Note 10T 5G phone में बढ़िया ट्रिक वीडियो लेके आया हूं दोस्तों। सिंपली दोस्तों यह डिवाइस आप जब यूज़ करते हैं दोस्तों और आपको जो आपका मेमोरी शो मेमोरी स्टेटस वाला बार होता है उसे कैसे ऑन करेंगे, सिंपली दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आपके फ़ोन में जैसे शो मेमोरी स्टेटस का एक ऑप्शन होता है जिससे कि आप अपनी मेमोरी जो है अपने स्क्रीन पे सेट कर सकते हैं कंट्रोल सेंटर के नीचे, तो वह कैसे करेंगे दोस्तों। सिंपली बताना चाहूँगा कि आपको यहाँ जो स्टेटस बार है वहाँ कहाँ शो होगा। तो सिंपली जैसे कि हम अपना रिसेंट मेन्यू जब टैप करते हैं, जैसे कि आपकी ये बटन है इसको टैप करके रखते हैं और यहाँ आपको जो है एक नोटिफिकेशन मतलब एक पॉपअप जैसे मैसेज रहेगा जिसमें आपका रैम और वह यहाँ शो होगी। तो इस स्टेटस को कैसे शो करेंगे, यानी रैम स्टेटस कैसे शो करेंगे, सिंपली हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में जो रैम स्टेटस होता है उसे कैसे शो करेंगे। सिंपली हम बैक हो जाएंगे। बैक होने के बाद हम सेटिंग ओपन कर लेंगे दोस्तों। जैसे कि दोस्तों सेटिंग ओपन कर ली। सेटिंग ओपन करने से पहले दोस्तों आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। उम्मीद है आप हमें बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। तो चलते हैं दोस्तों टॉपिक की ओर। सिंपली सेटिंग ओपन करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ एक होम स्क्रीन वाला ऑप्शन शो होगा, देख पा रहे हैं होम स्क्रीन। सिंपली इसको टैप कर देना है। टैप करने के बाद जैसे कि दोस्तों सिंपली आप देख पा रहे हैं थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, इस प्रकार का इंटरफेस हुआ है तो थोड़ा स्क्रॉल करेंगे आपको यहाँ एक ऑप्शन शो होगा शो मेमोरी स्टेटस, देख पा रहे हैं शो मेमोरी स्टेटस। सिंपली इसको आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद हम बैक हो जाएंगे दोस्तों और यह देखेंगे कि हमारे फ़ोन में जो हमने यह सेटिंग की तो यह हमारे नोटिफिकेशन में शो हो रहा है कि नहीं, स्टेटस शो हो रहा है कि नहीं, मेमोरी स्टेटस। सिंपली बैक हो जाएंगे। बैक होने के बाद हम अपना रिसेंट मेन्यू फिर से टैप करेंगे। जैसे कि दोस्तों देख पा रहे हैं रिसेंट मेन्यू टैप कर लिया और आप यहाँ देख पा रहे हैं कि आपका यहाँ स्टेटस शो हो रहा है। सिंपली इस प्रकार से आपका स्टेटस शो होता है। तो यह क्या होता है दोस्तों कि हम अपने मेमोरी यह सब चीज़ देखने के लिए अपना फाइल हो या फिर अपने मतलब सेटिंग में जाके अबाउट फ़ोन में यह सब चीज़ देखते हैं तो यह सिंपली क्या होता है कि हमारे यहाँ नोटिफिकेशन में शो हो जाता है। तो जैसे कि दोस्तों हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। उम्मीद है आप हमें बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jay Mata Di दोस्तों।